नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Tula राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? Tula राशि के अलावा Tula लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, लंबे समय से आपके आर्थिक ग्राफ ने खास कोई बेहतर प्रदर्शन नहीं किया है। मेहनत अधिक थी लेकिन लाभ की मात्रा काफी कम बनी रही। मेहनत से अधिक तो क्या, मेहनत के बराबर भी लाभ नहीं मिल पाया, क्योंकि आपकी राशि के अत्यधिक शुभ और महत्वपूर्ण भाव चतुर्थ भाव पर वैराग्यकारक शनि गोचर कर रहा था। चतुर्थ भाव सुख, संपत्ति, वाहन और जमीन जायदाद से संबंधित महत्वपूर्ण भाव है। यहाँ से शनि की कुदृष्टियों ने भी परेशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कार्यों के प्रति अस्थिरता और असंतुष्टि जैसे भाव पैदा किए। कार्य छूटने तक की नौबत आ गई। इसलिए आर्थिक ग्राफ खाक बेहतर प्रदर्शन करता। शनि के अलावा पिछले समय से गुरु का गोचर भी छठे भाव पर धन के संबंध में काफी नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा था। बाधक स्थान पर गोचर कर रहा गुरु खुद अपनी रक्षा करने में असमर्थ था, तो आप पर धन की वर्षा कैसे करता। इसलिए गुरु और शनि के नकारात्मक गोचर से लक्ष्मी आपके पास आ नहीं रही थी, बल्कि दूर जा रही थी। आय से अधिक व्यय चिंता परेशानी पैदा कर तनाव का कारण बने हुए थे। हाँ, छठे भाव पर गोचरस्थ गुरु ने कर्जे के बोझ नीचे जरूर दबाया होगा, क्योंकि छठे भाव पर गोचर कर रहा गुरु ऋण सरलता से उपलब्ध करवा देता है। दूसरों से धन मांगने तक की नौबत आ जाती है। ऋण लेकर जरूरतें पूरी कर देता है, पर अब पासा पलटने वाला है। Financial year 2023-24 में आप ऋण लेकर जरूरतें पूरी नहीं करेंगे, अपने दम पर करेंगे। अपनी मेहनत, बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, पराक्रम और प्रयासों से आर्थिक ग्राफ की दिशा ऊपर की ओर कर देंगे। आपके प्रयासों से आर्थिक ग्राफ बेहतर प्रदर्शन करेगा। मेहनत से अधिक लाभ प्राप्त हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। आर्थिक ग्राफ यू टर्न लेगा और ऊपर की ओर चलना शुरू कर देगा। अक्टूबर माह के बाद आर्थिक ग्राफ ऊंचाइयों के नए रिकॉर्ड बना सकता है। एक ही राशि पर लंबी अवधि तक संचार करने वाले ग्रहों गुरु, शनि और राहु केतु की स्थिति उत्तम बनी रहेगी। आने वाला समय आपको आर्थिक रूप से सशक्त बनाएगा। वह दोस्त जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, चिंता का कोई विषय नहीं है। ग्रह गोचर के अनुसार Financial year 2023-24 महत्वपूर्ण रहने वाला है। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए तीन भाव, द्वितीय, चतुर्थ और एकादश भाव की बात करेंगे। यह भाव धन, सुख, संपत्ति, आय एवं लाभ से संबंधित महत्वपूर्ण भाव है। बात करें एकादश भाव की तो यह भाव हमारी डिजायर, प्रॉफिट, सक्सेस और गेन से संबंधित महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव से आय स्रोतों का पता चलता है, कौन कौन से क्षेत्रों से आय प्राप्त हो सकती है, आय एवं लाभ की मात्रा कितनी रहेगी। इस भाव पर शुभ या अशुभ कैसा भी प्रभाव पड़ रहा हो, लाभ में वृद्धि करता है, आय एवं लाभ की स्थिति को मजबूती प्रदान करता है। इस भाव को लाभ भाव के नाम से भी जाना जाता है। इस भाव की मजबूत स्थिति से मिट्टी को भी हाथ लगाए तो सोना बन जाए। Financial year 2023-24 में लाभ भाव पर तीन महत्वपूर्ण ग्रहों गुरु, शनि और राहु की दृष्टि पड़ेगी। इससे लाभ भाव अत्यधिक मजबूत स्थिति में रहेगा। आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान करेगा। आपकी एकाग्रता भी अपने आय संबंधित लक्ष्यों पर बनी रहेगी तथा लगातार अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए प्रयासरत रहेंगे। ग्रहों के शुभ गोचर से अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए काफी हद तक सफलता भी प्राप्त करेंगे। आर्थिक स्थिति को बेहतर करने के लिए उठाए गए कदम लाभप्रद रहेंगे। आपको अपनी मेहनत, बौद्धिक योग्यता, ज्ञान, सूझबूझ और प्रयासों का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा। आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी, मेहनत रंग लाएगी। इस फाइनेंशियल ईयर में मेहनत से अधिक लाभ प्राप्त हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। आय स्रोतों में वृद्धि हो सकती है। अपने भावी कार्यों के साथ साथ आय के अन्य स्रोतों पर भी विचार करेंगे। आपकी राशि या लगन जो भी तुला है उसके लिए गुरु तृतीय भाव का स्वामी भी है। तृतीय भाव से साहस, पराक्रम, पुरुषार्थ, लेखन और संचार कार्यों का विचार किया जाता है। व्यापार भाव पर बैठकर तृतीय भाव के स्वामी गुरु की लाभ भाव पर दृष्टि काफी लाभप्रद बनी हुई है। वह व्यापारी दोस्त जो इस अवधि में कोई नया कार्य व्यापार शुरू करना चाहते हैं या पुराने व्यापार में नया निवेश करना चाहते हैं, उन्हें भी गुरु की दृष्टि का विशेष रूप से लाभ मिलेगा। वह दोस्त जो अपने कार्य व्यापार का विस्तार ऑनलाइन के माध्यम से करना चाहते हैं, उन्हें सोशल मीडिया पर व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर मिलेंगे। सोशल मीडिया के माध्यम से व्यापार के तार अपने देश के दूर दराज इलाकों के साथ विदेशों तक जुड़ेंगे। वह दोस्त जो लेखन और संचार कार्यों से जुड़े हैं, ब्लॉग, यूट्यूब, फेसबुक या अन्य कोई ऑनलाइन संबंधित कार्य करते हैं, उनके लिए भी यह फाइनेंशियल ईयर विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। गुरु की लाभ आपके साथ तृतीय भाव पर भी दृष्टि पड़ेगी। तृतीय भाव अपने भाव पर गुरु की दृष्टि लेखन संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों की लेखनी प्रभाव युक्त बनाए, लोग आपकी लेखनी की प्रशंसा करेंगे। सोशल मीडिया पर सफलता मिलेगी, नेम और फेम में वृद्धि होगी। आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए मित्रों का सहयोग भी अहम रहेगा। मित्र सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। यात्रा करने के अवसर मिलेंगे तथा यह यात्रा लाभप्रद रहेगी। शनि का पिछला सुख और संपत्ति भाव पर संचार काफी नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा था। अब शनि सुख भाव से प्रस्थान कर चुका है। यह भी बहुत बड़ा सकारात्मक परिवर्तन है। शनि सुख भाव से प्रस्थान कर पंचम भाव में प्रवेश कर चुका है। लंबे समय से जमीन जायदाद और संपत्ति संबंधी कोई विवाद है तो वह भी दूर होंगे। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए शनि का राशि परिवर्तन भी काफी सहयोगी रहेगा। बुद्धि स्थान पर शनि की कुंभ राशि में स्थिति नवीन विचारधारा पैदा करेगी। इससे आप नई योजनाओं पर कार्य कर सकते हैं। आय भाव के साथ शनि की धन भाव पर भी दृष्टि पड़ रही है, इसलिए कभी कभार खर्चा करने में भी पीछे नहीं रहेंगे। धन के आवागमन में तेजी आएगी तो खर्चा भी करेंगे। संतान के माध्यम से भी आय और व्यय के योग बनेंगे। परंतु जब जब शनि वक्री होगा अपनी बचत को सुरक्षित रखें। उस समय अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। शनि के वक्री काल में धन का मैनेजमेंट करके चलें। 30 अक्टूबर को राहु केतु भी राशि परिवर्तन कर एक एक भाव पीछे चले जाएंगे। राहु का छठे भाव पर संचार शत्रु नाशक का कार्य करेगा। व्यापार की प्रतिस्पर्धा में आगे रहेंगे। कुछ नया करने और जोखिम लेने के उद्देश्य से जोशे जुनून पैदा होगा। निवेश संबंधी जोखिम लेने के लिए राहु की यह स्थिति उत्तम रहेगी। बात करें धन भाव की तो आपकी राशि के लिए धन भाव के स्वामी साहसी पराक्रमी मंगल है। जुलाई अगस्त में मंगल का लाभ भाव पर संचार अत्यधिक उत्तम रहेगा। हर प्रकार से लाभप्रद रहेगा। विभिन्न प्रकार के लाभ प्रदान करेगा। इस अवधि में आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए उठाए गए कदम लाभदायक रहेंगे। मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी, मेहनत रंग लाएगी, मेहनत का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा। मंगल का संबंध भूमि भवन से भी है। भूमिपुत्र मंगल का लाभ पर संचार भूमि भवन से संबंधित आय में वृद्धि करेगा। आय स्रोतों में वृद्धि होगी। प्रॉपर्टी रिलेटेड कार्य करने वाले दोस्तों की इस समय आय बढ़ेगी। नवंबर से लेकर जनवरी माह तक मंगल धन और पराक्रम भाव पर संचार करेगा। इस अवधि में मंगल की स्थिति मेहनत, पराक्रम और प्रयासों से आर्थिक ग्राफ को ऊंचाइयों पर ले जाएगी। कुल मिलाकर फाइनेंशियल ईयर में ग्रहों की शुभता का लाभ मिलेगा। इसलिए 2023-24 पिछले फाइनेंशियल ईयर की तुलना में काफ़ी बेहतर रहेगा। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।